जय श्री कृष्णा Krishna Creative Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए गेहूं के आटे और घर के बने हुए मक्खन से बिस्किट की रेसिपी लेकर के आए हैं। ये biscuits बहुत ही अच्छे बनते हैं और फ़ायदेमंद भी होते हैं, बच्चों को नुकसान भी नहीं करते हैं। और आज हमने biscuits माइक्रोवेव और कढ़ाई दोनों में ही बनाए हैं। तो आप इस रेसिपी को पूरा देखिए और ट्राई करिए और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को आगे बढ़ाइए और हमारे चैनल को like, share and subscribe कीजिए। Thank you.
आज की रेसिपी बनाने के लिए हमने सात से आठ दिन की दूध की मलाई ली है। ये मलाई आप ज़्यादा दिन पुरानी मत लीजिए, सात से आठ दिन तक की ही ले सकते हैं। इसे हम या तो जो हाथ से चलाने वाली रई होती है उससे या फिर इस हैंड ब्लेंडर से हम इसका मक्खन बनाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, मलाई गाढ़ी हो गई है। अब हम इसमें पानी डाल करके इसे और ब्लेंड करेंगे जब तक कि इसमें से मक्खन और पानी अलग-अलग ना हो जाए। अब फ्रेंड्स, हमारी मलाई में से मक्खन अलग हो चुका है। अब हम इसे एक दूसरे बाउल में निकाल लेंगे और अब हम मक्खन को ठंडे पानी से धुल लेंगे और इसमें से सारा पानी अलग कर देंगे। फ्रेंड्स, हमने मक्खन को बहुत अच्छे से धुल लिया है और इसमें से सारा पानी निकाल दिया है। अब इसमें हम एक कटोरी पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे मक्खन भी एक ही कटोरी है, तो हमें एक कटोरी मक्खन और एक कटोरी चीनी लेना है और उसे बहुत अच्छे से फेंट लेना है। फिट करके फ्रेंड्स एकदम क्रीम जैसा दिखने लगेगा और एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी हो जाएगा। फ्रेंड्स, हमें मक्खन इसलिए फेंटना है क्योंकि इससे हमारे मक्खन में एयर क्रिएट होगी और हमारे biscuits बहुत ही अच्छे क्रिस्पी और फूले हुए बनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे मक्खन की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। अब हमारा मक्खन फिट करके तैयार है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और एक छन्नी में दो कटोरी गेहूँ का आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं, वही आटा डालेंगे। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल करके छान लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आटा आप छान करके ही लीजिए, जिससे कि हमारा आटा बटर में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा और हमारे biscuits क्रिस्पी बनेंगे। अब हम इस आटे को बटर और चीनी वाले पेस्ट में थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करेंगे और एक डो के फॉर्म में ले आएँगे। इसका हमें बहुत हार्ड डो नहीं बनाना है, मीडियम सॉफ्ट डो बना करके हम तैयार कर लेंगे।
फ्रेंड्स, आप इसी मेज़रमेंट के साथ अपनी रेसिपी बनाइए, आपकी रेसिपी भी बहुत अच्छी बन करके तैयार होगी। अब हमने थोड़ा थोड़ा करके सारा आटा इस पेस्ट में डाल दिया है और अब हम इसे हल्के हाथों से एक डो बनने तक गूँथ लेंगे और इसका एक सॉफ्ट डो बना करके तैयार करेंगे। अब हम हाथों की मदद से इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक डो बना लेंगे।
अब हम इसमें फ्लेवर के लिए चार से पाँच ड्रॉप वनीला एसेंस के डाल देंगे। अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप इसकी जगह पर इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। हमारा परफेक्ट डो बन करके तैयार है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। आज हम biscuits गैस पर और माइक्रोवेव दोनों में ही बनाएँगे। तो चलिए पहले गैस पर बिस्किट बनाने का प्रोसेस देख लेते हैं, जिसके लिए हमें एक भारी तले की कढ़ाई चाहिए होगी। अब हम गैस को ऑन करके उस पर एक भारी तले की कढ़ाई ढक्कन लगा करके 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए छोड़ देंगे। और अब हम अपने biscuits बना लेते हैं। बिस्किट रखने के लिए हम कोई प्लेट ले लेंगे जो कि हमारी कढ़ाई के बिल्कुल तले से टच ना हो इस साइज़ की। और अगर आपके पास छोटी प्लेट है तो फिर आप उसमें नीचे कोई स्टैंड या बाउल रख दीजिए, उसके ऊपर हम ये प्लेट रखेंगे जब बिस्किट को बेक करेंगे। तो हमने एक प्लेट ले ली है और हम अपने डो में से थोड़ा डो लेंगे और उसका इस तरह से स्क्वायर शेप का एक रोल टाइप का बना लेंगे। वीडियो में दिखाए गए तरीके से आप आटे को इस तरह से शेप दे लीजिए और अब हम इसे नाइफ़ की हेल्प से biscuits कट कर लेंगे। ये बहुत आसानी से फ्रेंड्स कट हो जाते हैं और इनका शेप बिल्कुल मार्केट की कुकीज़ की तरह बनता है और ये देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और बहुत आसानी से बन जाते हैं। अब हम इन biscuits को एक एक उठा करके अपनी ट्रे में सेट कर लेंगे। बचे हुए biscuits हम अपनी माइक्रोवेव की ट्रे में लगा लेंगे, क्योंकि आज हम दोनों ही तरीके से बिस्किट बनाना सीख रहे हैं तो हमें दोनों ही ट्रे तैयार करनी होंगी। हमारे बहुत सारे फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि हमारे पास माइक्रोवेव नहीं है तो हम कैसे बनाएँ बिस्किट, तो इसलिए आज हम biscuits को कढ़ाई में बनाने का प्रोसेस भी शेयर कर रहे हैं, जिससे कि आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और आप भी biscuits आसानी से बना पाएँ।
अब इसी तरह से हम सारे biscuits को बना करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये biscuits आप ट्रे में थोड़ी दूर दूर पर ही रखें, जिससे कि बेक होने के बाद ये अपना शेप चेंज ना कर लें। बेक होने के बाद ये फूल जाते हैं। जब तक हमारे biscuits बन कर के तैयार हुए हैं, तब तक हमारी कढ़ाई भी प्रीहीट हो चुकी है। और अब हम इस कढ़ाई में अपनी प्लेट को डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्लेट कढ़ाई में कितनी ऊंचाई पर है। आपको इतनी ही हाइट पर अपनी प्लेट को रखना है और ऊपर से ढक्कन को बंद कर देना है। हमें कढ़ाई की फ्लेम को लो ही रखना है और कढ़ाई वाले biscuits को हम आफ्टर थर्टी मिनट्स चेक करेंगे। इससे पहले हमें कढ़ाई का ढक्कन नहीं खोलना है। अब हम माइक्रोवेव में अपने biscuits को रख देते हैं, जिसके लिए हमने इसे 160 डिग्री पर कन्वेक्शन मोड पर फाइव मिनट्स के लिए प्रीहीट करके और फिफ्टीन मिनट्स के लिए अपने biscuits को बेक किया है और हमारे biscuits माइक्रोवेव में बन करके तैयार हैं। कढ़ाई में फ्रेंड्स biscuits को बनने में ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि माइक्रोवेव में हमारे biscuits को ऊपर से और नीचे से दोनों साइड से हीट मिलती है, जबकि कढ़ाई में हमें केवल नीचे से हीट मिलती है। तो देखिए हमारे biscuits भी after thirty to thirty five minutes बन करके तैयार हैं। अब हम इन्हें भी चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है हमारे कढ़ाई वाले biscuits में भी, और नीचे से देखिए कितने अच्छे जालीदार बन कर के तैयार हुए हैं। अब हम अपने biscuits को आपको तोड़ करके दिखाते हैं। देखिए अंदर तक कितने अच्छी तरह से सिक गए हैं और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही सॉफ्ट बिस्किट बन कर के तैयार हुए हैं। फ्रेंड्स, आप भी ये बिस्किट ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखिए आपके बिस्किट कैसे बने।